Hello students, welcome to my channel. बच्चों, जैसा आपको पता ही है कि यूपी बोर्ड परीक्षा बोर्ड की जो एग्ज़ाम है 2024 हाई स्कूल, ये आप देने जा रहे हैं। तो इसमें OMR sheet और ANSWER SHEET को हम किस प्रकार से भरें कि इसमें किसी प्रकार की कोई गलती न हो, तो ये आपको मैं एक भर के दिखाता हूँ। तो देखिए, ये OMR SHEET होती है। यह OMR SHEET जो है ये देखेंगे दो पार्ट में बटी होती है। एक पार्ट ये देख रहे हैं ऊपर लिखा होता है OMR उत्तर पत्रक, यहाँ पर इसका सीरियल नंबर छपा होता है। यहाँ पर ये विषय कोड, केंद्र कोड, अनुक्रमांक, विषय का कोड और इसका जो है नाम, प्रश्न पत्र संख्या। इसके बाद ये जो बीच वाला पोर्शन होता है, इस पोर्शन में एक से बीस तक क्वेश्चन के जो आंसर है उनको ये ब्लैक करने होते हैं ओवल को। यहाँ पे प्रश्न पत्र मार्का जो है इसका लिखना होता है। यहाँ परीक्षार्थी का हस्ताक्षर होगा, कक्ष निरीक्षक के हस्ताक्षर होंगे। सेकेंड पार्ट में यहाँ पर जो ऑप्शन सही था ए बी सी डी, जैसे पहले का बी सही था तो यहाँ पर बी लिखेंगे और यहाँ पर बी को काला करेंगे। तो इस तरह से ये सैंपल है। अब देखिए, जो आपका प्रवेश पत्र होगा उस प्रवेश पत्र से हमें दो चीजों की जरूरत पड़ती है। एक तो ये है कि राइट साइड में यहाँ पर देखिए लिखा होगा अनुक्रमांक और यहाँ पर ये लिखा रहता है परीक्षा केंद्र, यानी जहां पर आप परीक्षा दे रहे हैं। तो विद्यालय का नाम जिस विद्यालय से आप होंगे और परीक्षा केंद्र का नाम जहां पर परीक्षा दे रहे हैं। ये बोर्ड का पेपर होगा, ये मॉडल है। तो यहाँ पर ये दो चीजें लिखी होती हैं। एक जैसे लिखा है 901, तो 901 का मतलब हो गया कि ये है इधर विषय कोड, ये है विषय कोड। इसी तरह से यहाँ पर देख रहे हैं कि 801 ए ए लिखा है, तो इसमें जो 801 है इसको कहते हैं प्रश्न पत्र संख्या, प्रश्न पत्र संख्या। और इसके बगल में जो ये ए ए लिखा हुआ है इसको बोलते हैं प्रश्न पत्र मार्का या प्रश्न पत्र सीरीज। और इस पूरे को मिला करके कहा जाता है पेपर कोड। तो ये देखिए, जिला कोड लिखा होगा, केंद्र कोड भरा हुआ होगा, अनुक्रमांक भी लिखा हुआ होगा, विषय कोड भी लिखा होगा, प्रश्न पत्र संख्या भी लिखा होगा। इतना चीज तो इसमें लिखा हुआ होगा। अब आपको करना क्या है, यहां से शुरू करना है प्रश्न पत्र मार्का या सीरीज। तो आपने पेपर में देखा कि ए ए लिखा हुआ है, तो यहाँ पे ए पहला अक्षर, दूसरा अक्षर ए आपने लिखा। अब इसमें इस ए और इस ए को आप क्या कर देंगे, ब्लैक पेन से गोला कर देंगे। अब इसके बाद यहाँ पर है परीक्षार्थी के हस्ताक्षर, अपना नाम लिख देंगे। कक्ष निरीक्षक का हस्ताक्षर है, यहाँ पर ये मोहर होगी। तो ये केंद्र व्यवस्था की मोहर है, इससे आपको मतलब नहीं है, लगा हुआ होगा। कक्ष निरीक्षक यहाँ पर साइन करेंगे। अब जो है इसका आंसर आपको, जो सही आंसर है वो आंसर आपको इसमें भरने हैं। तो जैसे पहले पहले का बी है तो पहले का बी आपने भर दिया, दूसरे का ए है दूसरे का ए भर दिया, तीसरे का बी है तीसरे का बी भर दिया, इस तरह से चौथे का मान लीजिए कि सी है सी भर दिया, और इसका जो सही होगा ऑप्शन उस ऑप्शन को भर देते हैं। अब देखिए सात में हमने कुछ नहीं भरा, सात में नहीं भरा, मान लीजिए कि उसमें नहीं आ रहा है तो हम इसको छोड़ देते हैं। तो सात नहीं भरेंगे तो उसमें आ, कोई भी जो है इसमें से हम गोला काला नहीं करेंगे। अब देखिए इसका जो ये पर्ण वाला हिस्सा होता है इसमें भी ये सब कुछ भरा होगा। यहाँ पर आपको इसका जो प्रश्न पत्र मार्का या सीरीज भरना होगा, ये ये आपने भर लिया। अब देखिए यहाँ पर जो पहले का आपने क्या लिखा था, पहले का बी सही था तो यहाँ पर बी लिखेंगे, दूसरे का क्या सही था, ए सही था तो ए लिखेंगे, तीसरे का बी, इसी तरह से हम इसको भर देंगे। अब सातवें में हमने अटेम्प्ट नहीं किया था तो यहाँ पर डैश कर देंगे। अब ये हो गया पूरा। इस बात का आप ध्यान रखेंगे। अब जो बच्चे दूसरे विषयों में जैसे चित्रकला और संगीत वादन इस तरह से ये विषय लिए होंगे तो इसमें आप देखेंगे कि अगर प्रश्न पत्र मार्का सीरीज नहीं होती है तो यहाँ पर होगा आलेखन भाग एक और प्राविधिक भाग ये दो। तो जो आप लिए होंगे आलेखन होगा तो आलेखन पर टिक लगा देंगे और प्राविधिक होगा तो इस पर दो पर टिक लगा देंगे। अब इसी क्रम में ये आपकी answer SHEET होगी। अब इसमें इसका जो ये लेफ्ट पोर्शन देख रहे हैं, इस पोर्शन में आपको अपनी एंट्रीज भरनी होती है। राइट साइड से आपका कोई मतलब नहीं है क्योंकि यह परीक्षक यानी जो एग्जाम के बाद जो है कॉपी चेक होती है तो उसमें मार्किंग की जाती है। यहाँ पर कॉपी का एक सीरियल नंबर लिखा होगा। इस कॉपी के सीरियल नंबर को जब अटेंडेंस शीट पे साइन कराया जाएगा तो वहां पर ये सीट नंबर भरना होता है, answer SHEET का ये नंबर, और आपको हस्ताक्षर करना होता है। तो यहाँ पर ये एक, दो, तीन, चार, पाँच और छः, ये छह कॉलम जो है आपको शुद्ध रूप से भरना है, इसमें किसी प्रकार की गलती नहीं होनी चाहिए। तो देखिए परीक्षार्थी का अनुक्रमांक, अनुक्रमांक जो है यह आप देखेंगे कि दो, दो चार, दो छह, दो आठ, दस अंकों का है। आप इस तरह से लिखेंगे। अब इसमें आप थोड़ा सा गौर किए कीजिएगा तो देखेगा कि हाई स्कूल एक से शुरू होता है और इंटर दो से शुरू होता है, और ये जो दूसरी डिजिट है यह टू फोर है, यह ईयर को बताती है, यह जो है ईयर को बताती है।
तो अब देखिए, जो इसका अनुक्रमांक है, अंकों शब्दों दोनों में लिखना होता है। तो जो शब्दों में लिखना है तो अब यह बहुत बड़ा हो जाएगा। जैसे हो जाएगा एक अरब चौबीस करोड़ सत्ताईस लाख पच्चीस हजार सत्ताईस। तो इसको आप ऐसे न लिख करके अब इस को आप लिखेंगे एक दो चार दो सात दो पाँच शून्य दो सात, इस प्रकार से लिखेंगे। विषय हिंदी है तो हिंदी लिख दिया आपने। प्रश्न पत्र केवल एक ही पेपर है तो ये केवल हो गया। प्रश्न पत्र पर अंकित जो संकेतांक है ये आपने संकेतांक भर दिया 801 ए ए। परीक्षा का दिन जैसे बृहस्पतिवार है और परीक्षा की तिथि बाईस दो दो हजार चौबीस है। पाली प्रथम पाली है। केंद्र का नाम, तो केंद्र का नाम सेंटर के साथ यहाँ पर आप भर सकते हैं। सेंटर नंबर यहाँ नहीं भी भरते हैं तो कोई बात नहीं, लेकिन कोशिश आपकी रहे कि भर दें। तो एनी ये जैसे विद्यालय का जो भी नाम, जो भी सेंटर होगा उसका आप जो है यहाँ पर नाम लिखेंगे। परीक्षा कक्ष संख्या अगर आप चाहें तो भर सकते हैं, अदरवाइज क्लास जो इन्विजिलेटर होते हैं वो भरते हैं। तो जैसे मान लीजिए कि कक्ष संख्या दो में है तो यहाँ पर आप कक्ष संख्या दो लिख देंगे। अब जो है परीक्षा के समय जो है आपको कुछ सावधानियां रखनी है। अब जैसे देखिए, प्रवेश पत्र और रजिस्ट्रेशन कार्ड ये किसी भी हालत में छूटना नहीं चाहिए, आपको इसको लेके जाना ही है, अदरवाइज आपको स्कूल पर एंट्री नहीं मिलेगी। अपने लेखन सामग्री, पेन, पेंसिल, स्केल इत्यादि आप रख लें। परिचय पत्र आप अपने साथ ले जा सकते हैं अगर विद्यालय का परिचय पत्र है तो। परीक्षा कक्ष में जाने से पहले अपना पॉकेट, पेन बॉक्स अच्छी तरह से चेक कर लें कि किसी तरह का अनावश्यक कोई कागज न पड़ा हुआ हो, अगर पड़ा हुआ है तो उसे निकाल के बाहर रख दें। किसी प्रकार का अन्य कागज सामग्री न ले जाएं। पेन बॉक्स जो है आपका पारदर्शी होना चाहिए, क्योंकि बार बार जो है चेक होगा तो खोला जाएगा। व्हाइटनर का प्रयोग कदापि न करें। अगर गलती होती है तो आप काट करके लिख दीजिए, लेकिन व्हाइटनर का प्रयोग न करें। धैर्य बनाए रखें। यदि कोई प्रश्न न आ रहा हो तो उस पर अनावश्यक समय बर्बाद न करें, बल्कि सभी प्रश्नों को हल करने के पश्चात उन प्रश्नों को हल करने का प्रयत्न करें। एक खंड के सभी प्रश्नों के उत्तर एक ही स्थान पर दें। इससे क्या होता है कि एग्जामिनर जो है इरिटेट नहीं होता है और नंबर जो है अच्छे मिलते हैं। एक प्रश्न का जब उत्तर पूरा हो जाए तो उसके नीचे जो है एक लाइन खींच दीजिए, यानी इससे हो जाता है कि खंड का जो भी हम क्वेश्चन कर रहे थे, पहला क्वेश्चन, दूसरा क्वेश्चन, यह क्वेश्चन पूरा हो गया। पूरे प्रश्न पत्र के उत्तर जहां लिखना समाप्त करते हैं, यानी लास्ट में जब आपने सभी क्वेश्चन के आंसर लिख डाले हैं तो वहां अंत में अपना रोल नंबर लिख दें। और आपकी कोशिश ये हो कि कोई प्रश्न न छोड़े, सभी प्रश्न आप सोच समझ करके उत्तर उसका लिखें। उत्तर पुस्तिका में कहीं पर भी अपना कोई नाम न लिखे, धर्म संबंधी कोई प्रतीक चिन्ह इत्यादि उसमें इंगित न करें। आप सभी बच्चों को परीक्षा में सफल होने की ढेर सारी शुभकामनाएं। Wish you all the best.